Hello friend, welcome to study news. हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक video conference के जरिए 35 विशेष गुणों वाली फसल किस्मों को राष्ट्र को समर्पित की है। इन विशेष किस्मों को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा विकसित किया गया है। ये विशेष किस्में कि ये फसलें जलवायु परिवर्तन व कुपोषण से निपटने में भी मदद करेंगी। ये फसलें हैं जैसे चने की सूखा प्रतिरोधी किस्म, सोयाबीन की जल्दी पकने वाली फसल, चावल की रोग प्रतिरोधी फसल, गेहूं, मक्का, बाजरा की फसल जो बायो फोर्टिफाइड है। PM मोदी ने यानी राष्ट्रीय जैविक स्टेट प्रबंधन संस्थान Raipur के नए परिसर का लोकार्पण भी किया है और कृषि विश्वविद्यालयों को Green Campus Award भी दिए गए हैं, जिसमें पहला अवार्ड पंजाब कृषि विश्वविद्यालय जो लुधियाना में उसे दिया गया। ये अवार्ड देने का क्राइटेरिया है कि जो जल संरक्षण, स्वच्छता, ऊर्जा संरक्षण और कचरे के प्रबंधन पर विशेष ध्यान देते हैं उन्हें ये दिया जाता है। ये संस्थान मौसम और अन्य परिस्थितियों के बदलाव से पैदा हुए चैलेंजेस से निपटने में देश की हेल्प करेंगे। यहाँ से जो भी वैज्ञानिक तैयार होंगे, जो समाधान तैयार होंगे, वो देश की कृषि और किसानों की आय बढ़ाने में सहायक होंगे। PM मोदी जी ने कहा है कि देश के विकास के लिए कृषि और विज्ञान तालमेल को लगातार बढ़ाते रहना होगा और अधिक से अधिक लोग इससे जुड़े, इसलिए एक हरित और स्वच्छ पुरस्कार पोर्टल तैयार किया गया है। और किसानों की जमीन सुरक्षा देने के लिए उन्हें अलग-अलग चरणों में 11 करोड़ सॉइल हेल्थ कार्ड दिए गए हैं। तो ये थी विशेष गुणों वाली फसलों और इस योजना के बारे में पूरी information. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.